गिरिदी के रिहाइशी इलाके में इस्थित निखर होटिल में काम करने वाले कर्मी की संदिक रूप में मौत हुई है परिजनों ने होटिल मालिक द्वारा मर्डर कर दो मंजिल से नीचे गिरा देने का आरोप लगाया है परिजनों के अनुसार मृतिक की गले और पेट में चाको के निशान मौजूद है यहां चाको का दाग है यहां घर दाग है यहां रोड से मारा सब्सक्राइब यहां पर बड़ा सा नाखुन का दाग है यहां पर प्रवेश करने के लिए नहीं दे रहाते हैं यहां रहाते हैं टीश काम कर रहाते हैं अर जब जब तनखा मांगते थे हम लोग घर में तो बोलता था कि मा मालिक पैसा नहीं देता है कि नहीं च्ड़े जब आते हैं तो बोले एक हजार रखो महीं मृत की माता बिलासी देवी ने बताया कि सीता राम बीते छे महीने से होटेल में काम कर रहा था परंतु मालिक द्वारा कई महीनों से तनख्वा नहीं दी जा रही थी इस घतना की खबर जब पुलिस को मिली तब नगर ठाना प्रभारी प्रदीप कुमार दल बल के साथ होटल पहुचकर शब को पोस्त मातम के लिए भेज दिया प्रदीप कर दो होटल इकाप द्याक्ति क्लिठी हो गई है और उस में आये तो देखे कि उसका पुलिस को है अभांडी को सादर अस्पताल ले लाई थे और सादर अस्पताल में उसको अध्डाय परताल किये उसका इंट्वेष्ट किये इंट्वेष्ट् आपको बता दे ये मामला दर्च करचाच शुरू कर दी गई है गिरिरे से नियूस के लिए दिनेश कुमार की रिपोर्ट कर दो क्यों खुरू शुर।